तो Narendra Modi की खास क्लास, बच्चों के साथ उनका इंटरेक्शन और साथ ही संदेश। खगेश झा हमारे साथ हैं। खगेश जी, इस पूरे सेशन को सुना आपने, कई बातें उन्होंने बताई, साथ ही एक तरह का मैसेज भी है। क्या क्या कहेंगे इस कोशिश पर, इस संदेश पर जो भी उन्होंने दिया?
मेरे समझ से ये एक स्वागत योग्य कदम है और चाहे कुछ लोग ही 20-30 परसेंट लोग भी या 20-30 परसेंट बच्चों ने ही अगर इसे सुना हो, फिर भी इसको हम कह सकते हैं कि ये काफ़ी अच्छा है।
हम्म, जी। हम्म
और ये इंटरेक्शन एक शिक्षक दिवस पे ही नहीं, हम इस चीज़ को मानते हैं कि प्रधानमंत्री को आगे भी ये इंटरेक्शंस, चाहे वो बाल दिवस पे हो या किसी दूसरे दिन में भी है, ये इंटरेक्शन होना चाहिए।
हम्म जी।
ऐसा नहीं कि ये एक वन टाइम अफेयर होना चाहिए, ये एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस होनी चाहिए।
हम्म हम्म
कम से कम पता तो चले बच्चों को भी कि प्रधानमंत्री क्या सोचते हैं और प्रधानमंत्री को भी पता चले कि बच्चे हमारे यहाँ क्या सोच रहे हैं, क्या प्रॉब्लम्स हैं, ये सारी चीज़ें हैं।
हम्म
इस इंटरेक्शन सेशन में बच्चों ने जो मुख्य रूप से हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह रिलेटेड जो कुछ कंप्लेंट्स बच्चों की होती तो शिकायतें कम थी।
जी।
उसका एक कारण ये भी था कि ये पहला एक इंटरेक्शन था, बाद में जब ये इंटरेक्शंस बढ़ेंगे तो वो सब चीज़ें भी आएंगी और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि कुछ ना कुछ सुधार होगा।
हाँ। जी।
तो ये एक स्वागत योग्य कदम है।
हम्म
कुछ थोड़ी बहुत परेशानी हुई है लोगों को एक टाइमिंग्स को लेकर के, या कहीं कहीं पे निचले लेवल पे इसको एक थोड़ा सा एक फरमान सा था कि नहीं आना है।
हम्म हम्म
हालांकि मंत्री महोदया ने बाद में इसको क्लियर कर दिया था कि ये कंपल्सन नहीं है, लेकिन उसके बाद भी निचले लेवल तक वो काफ़ी बाद तक ट्रांसफॉर्म नहीं हो पाया, इसीलिए कई जगह पे ऐसा लगा कि नहीं ये एक कंपल्सन है।
ठीक है। कंपल्शन है और लोगों ने लोगों ने विरोध भी किया इसका।
हाँ, तो ये चीज़, ये एक प्रॉब्लम।
बिल्कुल। विद्याशंकर जी, ये ये जो पहल है, आ, कुछ कंट्रोवर्सी रही थी कि एक तो कि Teachers' Day की जगह इसको नाम कुछ दूसरा दिया जाना चाहिए, साथ ही फिर जो बात हुई कि टाइमिंग को लेकर बात थी, लेकिन जो भी पहल रही और जो भी पूरा एक इंटरेक्शन रहा, सेशन रहा, कैसे देखते हैं आपको? मतलब एक संदेश देने की कोशिश और देश का पीएम पहली बार इस, इस स्तर पर आकर बातचीत करता है।
निश्चित रूप से इससे सकारात्मक संदेश गया है। पहल अच्छी है, पैकेजिंग अच्छी है और बहुत दिनों बाद आप चाचा नेहरू को बच्चे याद करते हैं, बहुत दिनों बाद देश को एक ऐसा प्रधानमंत्री मिला है जो बांसुरी भी बजाता है, ड्रम भी बजाता है, लाल किले की प्राचीर से लेकर क्योटो और टोक्यो से लेकर के दिल्ली तक उन्होंने ये साबित करने की कोशिश की है कि वो बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी हैं और उनकी नज़र उन बच्चों पे है जिससे भविष्य का निर्माण होना है।
जी। हम्म ठीक है।
चूंकि सियासत की तासीर ऐसी होती है कि हर चीज़ में वो राजनीति ढूंढेगी ही ढूंढेगी, लिहाजा इसमें भी राजनीति ढूंढने की कोशिश की जा रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी हाँ।
लेकिन वो Narendra Modi जो चाहते थे मैसेज को कन्वे करना, वो मैसेज वो अपने हिसाब से पूरी तरह से कन्वे कर रहे हैं।
आज की दरअसल कई चीज़ें थीं जो कि ठीक नहीं थी, संभवतः और बेहतर होनी चाहिए थी, लेकिन एक शुरुआत हुई है और संभवतः बच्चे बात तो करेंगे इसकी, टीचर्स भी बात करेंगे कि देश के पीएम ने एक कोशिश की है। आपको लगता है कि इससे शुरुआत तो हुई है और कुछ इस पर ऐड किया जाना चाहिए, कुछ और कोशिश होनी चाहिए राज्य स्तर पर, स्कूलों के स्तर पर?
नहीं नहीं, बिल्कुल ठीक है। मैं तो खुद कहता हूँ प्रधानमंत्री का ये कदम स्वागत योग्य है, लेकिन हमारे अपने प्रदेश में जब ये कार्यक्रम घोषित हुआ तो राज्य सरकार के शिक्षा मंत्री ने कहा कि हम अपनी उपलब्धियाँ बताएंगे, तो वो अपनी उपलब्धियाँ बताएंगे, प्रधानमंत्री जी अपनी बात कहेंगे, वो भी शिक्षक दिवस पे कहेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरा ये कहना है कि ये विद्यालय हमारे शिक्षा मंदिर राजनीति का अखाड़ा नहीं होने चाहिए।
हम्म।
बात मैसेज जाना चाहिए, मैसेज बच्चों तक पहुंचे, वो बहुत सही चीज़ है।
हम्म।
लेकिन ये राजनीति होगी कि वो जब प्रधानमंत्री का कार्यक्रम आएगा तो राज्य भी कहेगा हम अपनी बताएंगे। और उन बच्चों को जो छः से बारह तक पहले नर्सरी से बच्चे सम्मिलित हो रहे थे, लेकिन बाद में संशोधन हुआ कि वो छः से बारह तक के बच्चे होंगे।
जी।
इनको ये सब बताने का औचित्य नहीं था जो इंटरेक्शन हुए। और मैं जो समझ रहा हूँ कि ये जो भी अगर इस पर विचार हो कि तिथि समय बच्चों के हिसाब से निर्धारित होना चाहिए, जो संसाधन नहीं है बात उसकी भी होनी चाहिए।
हम्म।
जो विद्यालय है, विद्यालय में संसाधनों की कमी है।
ठीक है।
अगर पहल हुई है तो अगली बार जब भी करें तो हर विद्यालय में कम से कम टेलीविज़न हो, हर विद्यालय में जनरेटर हो, हर विद्यालय में इस तरह के इक्विपमेंट जरूर हो जिससे उनके जो भी मैसेज हो वो बच्चों तक पहुंचे।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक, ठीक है, चलिए चलिए, ठीक है, बच्चों तक पहुंचना चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल जी।
आज तकलीफ हमको इस बात की है कि ये मैसेज पूरे।
मैसेज पूरी तरह से नहीं गया, लेकिन बच्चों के लिए उन्होंने कुछ और भी कहा है कि बच्चे दरअसल साफ सफाई पर ध्यान दें। क्या कुछ इस तरह की व्यवस्था हो सकती है कि टीचर और बच्चे मिलकर साफ सफाई पर भी कुछ ध्यान दे सकें? ये बात भी Narendra Modi ने कही थी। मैं आपसे जानूंगा, प्रतीक्षा हमारे साथ हैं, प्रतीक्षा के साथ कुछ स्टूडेंट्स भी हैं। जी प्रतीक्षा, बड़ा सवाल यह था कि Narendra Modi की क्लास से क्या कुछ सीखा है बच्चों ने? एक, एक जनरल फीलिंग क्या है बच्चों की? मतलब आपने इंटरेक्शन किया होगा, बच्चों ने सुना है लंबे समय तक, तकरीबन एक सवा घंटे का से ज्यादा का भाषण रहा उनका, मतलब इंटरेक्शन रहा, फीलिंग किस तरह की लगी आपको?
देखिए, वैसे भी स्टूडेंट्स होते हैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे क्योंकि पहली बार जो देश के प्रधानमंत्री है उनको लाइव सुनने वाले थे शिक्षक दिवस के मौके पे। साथ ही साथ उन्होंने बहुत कुछ अलग अलग चीज़ें सीखी है, चाहे वो उन्होंने टेक्नोलॉजी के ऊपर जोर दिया है, महिला और लड़कियों की सुरक्षा की बात की है। मेरे साथ बच्चे हैं, आपसे मैं जानना चाहूंगी क्या कुछ नया आपने सीखा Narendra Modi के भाषण से?
पहली बात कि उन्होंने लड़कियों के एजुकेशन, गर्ल चाइल्ड एजुकेशन पे फोकस किया और उसके पीछे रीजंस क्या है कि लड़कियां पढ़ नहीं पाती, उस पर फोकस किया।
साफ सफाई पे भी Narendra Modi ने बात करी है, तो कितना आपको लगा अलग है, कितना अच्छा लगा?
बहुत अच्छा लगा उन्होंने साफ सफाई के बारे में सोचा कि एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो इसमें climate is not responsible, we are the only responsible for that.
कुछ कोई अलग चीज जो आपको लगी भाषण में, जो आपको लगा बहुत अच्छा, आपको लगा अलग हुआ शिक्षक दिवस पे जो सुना आपने?
जैसे वो मतलब इतने बड़े और हम लोगों से आके बोलते हैं कि वो बच्चियों बच्चियों के लिए हम लोगों को कुछ करना चाहिए, उन लोगों के लिए टॉयलेट्स वगैरह बनाने चाहिए। प्लस जो लड़कियां फिफ्थ क्लास में ही वो सारे स्कूल छोड़ देती हैं, उन सब के लिए हमें कुछ करना चाहिए। तो इतना अच्छा लगा कि कोई इतना बड़ा भी इन सब की छोटी छोटी चीज़ों के बारे में सोचता है। तो वही मतलब इतना अच्छा लगता है कि हमारे बारे में भी कोई सोचता है, आम जनता।
आप बताइए।
जी बिल्कुल, कोई भी प्रधानमंत्री इतनी छोटी छोटी बातें नहीं उठाता और वो भी बच्चों से इस तरह का इंटरेक्शन बहुत यूनिक सा है और हमें बहुत अच्छा लगा कि प्रधानमंत्री जी ने हमसे इस तरह से बात की और उन्होंने उन्होंने जो भी बातें उठाई वो हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है। हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम उसे सबको फॉलो करें।
तो बिल्कुल अनुराग, बहुत कुछ नई चीज़ें सीखी है बच्चों ने, बहुत अलग लगा उन्होंने, उनका यही कहना है कि इतने Teachers' Day उन्होंने मनाया, लेकिन ये पहला शिक्षक दिवस था जहाँ उन्होंने बहुत कुछ नई चीज़ सीखी और कुछ ऐसी चीज़ें जो बहुत उनके लिए महत्वपूर्ण है।
जी बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल जी प्रतीक्षा।
जी।
स्टूडियो में हमारे साथ खगेश झा हैं। खगेश झा से भी हम जानेंगे कि माँ बाप और बच्चों के बीच में, खासकर बच्चे कई तरह की डिमांड कर देते हैं, माँ बाप पूरा करते हैं। बच्चों को ये नसीहत भी है कि वो माँ बाप के साथ बैठें और जानें कि दरअसल पैसे की कीमत क्या होती है, साथ ही कुछ छोटी छोटी चीज़ें कर सकते हैं। इसका इम्पैक्ट बच्चों और माँ बाप के बीच के जो रिलेशन उस पर क्या पड़ेगा, ये भी हम बात करेंगे। लेकिन।